किसान भाइयों नमस्कार। आज मैं आपसे एक बहुत ही विशेष मुद्दे पर चर्चा करने के लिए आपके सामने आया हूं। किसानों की शिकायतें लगातार आ रही हैं कि उनके खेत में कुछ बौने पौधे दिख रहे हैं। अब इन बौनों पौधों की संख्या अलग अलग किस्मों में आ, कम अधिक है, चाहे वो बासमती किस्में हों या गैर बासमती किस्में हों, दोनों में इसकी शिकायत पाई जा रही है। पी आर एक सौ छब्बीस, पी आर एक सौ इक्कीस, पी आर एक सौ चौदह, पूसा बासमती पंद्रह सौ नौ, पूसा बासमती सोलह सौ बानवे, चौदह सौ एक, इन सभी किस्मों में तकरीबन यह समस्या देखने को मिल रही है। लेकिन एक बात मैं यहाँ पे बताना चाहूँगा कि इनकी संख्या पौधों की पाँच प्रतिशत से लेकर के और कुछ किस्मों में दस से बारह या पंद्रह प्रतिशत तक पाई गई है। लेकिन ऐसा नहीं है कि ये सारे खेतों में पाँच प्रतिशत पौधे प्रभावित हों या सारे खेतों में पंद्रह प्रतिशत पौधे प्रभावित हों। किसी एक क्षेत्र में जब आप जाइए तो आप आएंगे कुछ खेतों में ये समस्या दिख रही है, कुछ खेतों में समस्या नहीं दिख रही है। अब आम तौर पे इन पौधों का लक्षण देखिए तो ये पौधे छोटे हैं आकार में, उनकी वृद्धि नहीं हुई है और उन्हीं के साथ लगाए हुए उसी किस्म के दूसरे पौधे अगर देखें तो उनकी लंबाई काफ़ी बढ़ गई है। इनके अंदर फुटाव भी कम हुआ है। पौधों का रंग हरे गहरे रंग का है और पौधों को अगर उखाड़ेंगे तो ये पौधे बड़ी आसानी से ज़मीन से उखड़ जाते हैं और जड़ों का विकास भी इनका बहुत अच्छा नहीं होता है और जड़ों में कालापन आ गया है, जिससे पौधों का ज़मीन से खुराक लेना एक तरह से बंद हो गया और पौधों की वृद्धि बंद हो गई है। अब इस लक्षण को देखते हुए आमतौर पे जो बात सामने आती है कि ये शायद एक विषाणु जनित या जीवाणु जनित बीमारी है। विषाणुओं की यानी कि वायरस से उत्पन्न होने वाली बीमारियों की बात करें तो उसमें ग्रासी स्टंट वायरस और एक southern rice dwarf streak virus, ये दो हैं जिनके लक्षण की इससे काफ़ी मिलते जुलते हैं और इनके होने की संभावना है। दूसरी एक जीवाणु जनित बीमारी है जो बैक्टीरिया के द्वारा होती है, जिसको हम फाइटोप्लाज्मा कहते हैं, उसके द्वारा भी इसी तरह के लक्षण पैदा होते हैं। हम लोग इस बात पर भी विचार कर रहे हैं कि कहीं इसमें निमेटोड या सूत्रकृमि तो नहीं लगा है जिसकी वजह से जड़ों का विकास बिल्कुल रुक गया है, या कई एक बार जो फ्यूजेरियम एक फफूंद होता है जो कि धान में आमतौर पे बकाने रोग को पैदा करता है, जिसमें पौधे लंबे होकर के सूख जाते हैं, उसी के अंदर यह भी गुण पाया जाता है कि बौनापन भी ला सकता है। तो सारे कारणों का हम विस्तार में अध्ययन कर रहे हैं।